हेलो दोस्तों, तो स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल Mission2 पे। तो दोस्तों, इससे पिछले वाले वीडियो में मैं जो Model Set 1 Math का Model Set 1 का इसका दो ग्रुप को बता दिया था। इसमें हम लोग तीन ग्रुप को हम लोग देखे थे। पहला ग्रुप में 1 से 7 तक का क्वेश्चन पूछ रहा था, ठीक है, जो 2 मार्क्स का था, और दूसरा, अ, 8 से 14 तक का जो क्वेश्चन था वो 3 मार्क्स का था, और तीसरा ग्रुप जो है 15 से 19 तक का क्वेश्चन जो पूछेगा उसमें से आप लोग को 5 मार्क्स का होगा और उसमें आप लोग को बनाना कितना है, 3, ठीक है। तो आज जो हम बताने वाले हैं तीसरा ग्रुप को, ठीक है, दो ग्रुप हम लोग पिछले वाले वीडियो में बता दिए थे। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे पहले जाके इसको देखिए। उसके बाद आज हम लोग 15 नंबर क्वेश्चन से इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चलो, तो इसमें से आपको 5 क्वेश्चन बताएंगे। क्या 5 क्वेश्चन में 3 क्वेश्चन चूज करके अपने से बनाना है, क्या नहीं बना पाएंगे? बना लेंगे, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग 15 नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। 15 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, सिद्ध करें कि किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण इसे दो सर्वांगसम त्रिभुज में विभाजित करता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक समांतर चतुर्भुज हम बना दिए। समांतर चतुर्भुज किसे कहते हैं? जिसकी आमने सामने भुजा क्या हो, समांतर हो, पैरेलल हो, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण इसे दो सर्वांगसम त्रिभुज में विभाजित करती है। तो देखो सर्वा इसका जो चतुर्भुज है सर्वा-, समांतर का, उसका विकर्ण दिए हैं और इसको दो ब-, ये त्रिभुज में बांट रहा है, और इसी को हम लोग क्या करना है, सर्वांगसम करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग, हल करेंगे, लिखेंगे दिया है ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, इसकी विकर्ण ए सी है, ठीक है, इतना लिख लेंगे, ठीक है। ये तो आप लोग को दिख रहा है ए बी सी डी समांतर चतुर्भुज है और इसका विकर्ण ए सी है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध क्या करना है वो देखो, इसमें दो त्रिभुज बन रहा है और दोनों त्रिभुज को क्या करना है, सर्वांगसम करना है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी तथा क्या लिखेंगे ए सी डी में, ए, ए सी डी में, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे दोनों तो सिद्ध करना है ना, तो हम लोग लिख लेंगे, हाँ सिद्ध करना है क्या कि दोनों क्या है, सर्वांगसम है, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का सिद्ध करना है। अब यहाँ से हम लोग कल लिखेंगे प्रमाण, ठीक है। प्रमाण में क्या करेंगे, लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज, यहाँ त्रिभुज होगा है ना, ए सी डी में। अब यहाँ से प्रमाण लेके चलेंगे यहाँ पे। अब यहाँ देखो ए बी सी में हम लोग दे, देखते हैं, A B C, A B C में हम लोग देखते हैं ये कोण को लेते हैं हम लोग अगर, ठीक है, ये कोण ले लेते हैं तो कैसे लिखेंगे ये कोण को, सी ए बी, है ना, लिखेंगे कोण सी ए बी। जिस कोण को हम लोग लेते हैं उस कोण को बीच में रखते हैं, ठीक है। तो सी ए बी लिख दिए, बराबर है, किसका बराबर है देखो, तो ये बराबर है हम लोग का, इसका एकांतर कोण से ये बराबर हो जाएगा। तो लिखेंगे ये त्रिभुज में डी सी ए, क्या लिखेंगे, कोण डी सी ए। अच्छा, ये किस रीजन से बराबर हुआ, तो लिखेंगे यहाँ पे चूंकि सी डी समांतर ए बी है, है ना, चूंकि सी डी समांतर ए बी है, और हम लोग जानते हैं कि समांतर जब रेखा होता है, समांतर जब रेखा होता है दो रेखा, तो इसकी तिर्यक रेखा जो होती है उसके एकांतर कोण से ये दोनों कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो यहाँ देखो ये वाला कोण और ये वाला कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया। दूसरा लेके चलते हैं कोण, अगर इधर से ले लो ना, क्या लिखेंगे ए सी बी, है ना, लिखेंगे ए सी बी, ये वाला कोण का बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, ये वाला कोण। चलो उसके बाद ये कोण का एकांतर कौन से कौन सा बराबर होगा, ये वाला कोण, तो लिखेंगे डी ए सी, ठीक है, बराबर कोण डी ए सी। किस रीजन से बराबर हुआ, तो यही रीजन, सेम रीजन होगा। क्यों रीजन होगा, क्योंकि समांतर जब पैरेलल होता है तो इसका एकांतर कोण से ये बराबर होते हैं, ठीक है, ये रीज़न हो गया। अच्छा, सर्वांगसम करने के लिए कितने चीज़ को बराबर करना पड़ता है, तो तीन चीज़ को बराबर करना पड़ता है। यहाँ तो दो चीज़ बराबर हुआ, तो तीसरा चीज़ एक और बराबर करते हैं। देखो एक और बराबर नज़र आ रहा है, ए सी बराबर ए सी। देखो दोनों त्रिभुज में ए बी सी में ए सी नज़र आ रहा है भुजा, ए सी डी में इसमें भी भुजा ए सी नज़र आ रहा है, तो ये क्या हुआ, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ हो गया, ठीक है, क्या हो गया, उभयनिष्ठ, ठीक है, तो ये हो गया। अब देखो यहाँ पे तीन चीज़ बराबर हो गया, दो एंगल बराबर हुआ और एक साइड बराबर हो गया। तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग त्रिभुज ए, इसलिए त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज ए सी डी, है ना। किस रीजन से कैसे बराबर हुआ, तो दो एंगल हुआ ना, तो लिखेंगे एंगल साइड एंगल से, ठीक है। तो ये क्या हो गया हम लोग का प्रूव्ड, ये हो गया प्रूव्ड। तो ये हम लोग का 15 नंबर का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सिद्ध करें कि एक ही आधार पर और एक ही समांतर रेखाओं के बीच के समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल बराबर होते हैं। ठीक है, यहाँ पे कह रहा है कि एक ही आधार पर, कहने का मतलब एक ही आधार पर सी सी डी, इस पे दो समांतर चतुर्भुज बन रहे हैं। देखो एक ब्लैक कलर का जो दिख रहा है ए ए बी सी डी, ये हम लोग का एक समांतर चतुर्भुज, दूसरा हो गया हम लोग का ई डी सी एफ। तो एक ही आधार पे ही है ना स्थित, एक ही आधार पे स्थित, तो एक ही आधार पे स्थित दो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर होते हैं, सिद्ध करें। तो इसी चीज़ को हम लोग को सिद्ध करना है, तो आज इसको हम सिद्ध कर देंगे और ये एक रूल बन जाएगा। ठीक है, ये सिद्ध कर देंगे, ये रूल बन जाएगा। इसको आप लोग याद रखिएगा कि एक ही आधार पे दो समांतर चतुर्भुज क्या होते हैं, आपस में बराबर होते हैं उसका क्षेत्रफल। ठीक है, तो देखो इसको प्रूव कैसे करना है। ठीक है, क्वेश्चन प्रूव करने बोल रहा है तो क्वेश्चन को हम लोग प्रूव करेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हम सॉल्यूशन कर दिए हैं, वीडियो लॉन्ग हो जाता है इसीलिए इसको क्या किए हम लोग सॉल्यूशन सिर्फ कर दिए, यहाँ पे सिर्फ हम समझा देंगे। ठीक है, क्योंकि लिखने में और समझाने में काफ़ी टाइम चला जाता है, तो यहाँ पे लॉन्ग वीडियो हो जाता है, तो हम लोग यहाँ पे बनाया हुआ है, इसी को हम लोग समझाते हैं। देखो लिखना कैसे है, दिया है, ठीक है, क्या दिया हुआ है, समांतर चतुर्भुज A B C D, A B C D क्या है, समांतर चतुर्भुज है, तथा ई एफ सी डी ये दोनों समांतर चतुर्भुज है, और ये क्या है, एक ही आधार पर सी डी सी पर स्थित है, दोनों जो चतुर्भुज है क्या है, एक ही आधार पर स्थित है। इतना तो पता है आप लोगों को, इतना लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे दिया हुआ है सिद्ध करना है, क्या दिया हुआ है, area of A B C D बराबर area of E F C D. Area of A B C D यानी कि ये वाला समांतर चतुर्भुज और E F C D, E F C D ये वाला समांतर चतुर्भुज जो रेड कलर का दिख रहा है, दोनों का एरिया जो है, दोनों का क्षेत्रफल क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। ये चीज़ सिद्ध करना है। ठीक है, हम लोग उत्पत्ति में क्या लिए, देखो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना दोस्तों, ठीक है, कि ये वाला जो चतुर्भुज दिख रहा है ए बी सी डी और ई ई एफ सी डी, दोनों चतुर्भुज में कॉमन क्या मिल रहा है, तो ई डी बी सी, ठीक है, ई बी सी डी ये मिल रहा है ना। देखो ये वाला भाग, इसको हम कलर भी कर सकते हैं, देखो हल्का हल्का, ठीक है, तो ये वाला भाग क्या है हम लोग का, कॉमन है, ठीक है, जो दोनों में है, ठीक है। अच्छा, जो दोनों में है तो वो तो बराबर है ही, लेकिन यहाँ देखो ए ई डी ये वाला त्रिभुज और बी सी एफ दोनों त्रिभुज अलग अलग है, ठीक है। अगर हम इस समांतर चतुर्भुज में ये वाला त्रिभुज और इस समांतर चतुर्भुज में ये वाला त्रिभुज को अगर आपस में हम बराबर कर देते हैं तो समझ जाएंगे हम लोग कि कि, कि ए बी सी डी बराबर है कि किसका, ई एफ सी डी का बराबर होगा, होगा ना।
ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या किए कि दोनों को, दोनों त्रिभुज को हम लोग एक एक करके बराबर करेंगे। देखो दोनों को सर्वांगसम करेंगे, ठीक है। तो ए ई डी में, ए ई डी में और बी एफ सी में, बी एफ सी में, ठीक है। चलो तो यहाँ पे लिखेंगे कौन कौन सा बराबर हो रहा है। देखो यहाँ पे D A E, D A E, ठीक है, ये वाला कोण, और C B F, C B F ये वाला कोण क्या होंगे, बराबर होगा। कैसे बराबर होगा, क्योंकि दोनों क्या है, सर्व समांतर है, दोनों क्या है, समांतर है। ए डी, ए डी भुजा और बी सी भुजा दोनों सर्व सर, समांतर है, ठीक है। अगर मान लो कि ये वाला ए डी और बी सी समांतर है और ये एक तिर्यक है ए बी, तो यहाँ पे हम लोग को ऐसे नहीं लिख सकते हैं, जैसे देखो मान लो कि यहाँ पे दो रेखा है समांतर, ठीक है, एक तिर्यक रेखा मान लेते हैं, ठीक है। तो ये वाला कोण और ये वाला कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। तो ऐसे भी हम लोग यहाँ पे भी लिख सकते हैं। दूसरा यहाँ देखो ए ई डी और बी एफ सी, तो ए ई डी ये वाला कोण, ठीक है, और बी एफ सी ये वाला कोण आपस में बराबर होंगे। सेम यही इसी के जैसा क्यों है, क्योंकि ई डी एफ सी समांतर है, ई डी और एफ सी क्या है, समांतर है, और सर, समांतर के जो अंतःकोण होते हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है, जब समांतर हो तभी, ठीक है। तो ये हम लोग का हो गया। अब एक और देखो ये क्या बराबर है, ए डी और बी सी बराबर है। देखो ए डी भुजा और क्या बी सी भुजा, यहाँ पे क्या है आपस में बराबर है। देखो ये वाला त्रिभुज में ए डी भुजा और ये वाला त्रिभुज में बी सी भुजा बराबर है। कैसे, सर समांतर चतुर्भुज के सम्मुख भुजा बराबर होते हैं, ये चीज़ तो आप लोग को पता होगा, ठीक है। तो तीन चीज़ यहाँ पे बराबर हो गया, तो हम लोग कह सकते हैं कि ये वाला त्रिभुज और ये वाला त्रिभुज क्या है, आपस में सर्वांगसम है, ठीक है। ए ई डी सर्वांगसम, B F C, angle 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 का शॉर्टेज, यानी सभी चीज़ को हम लोग एंगल से बराबर किए, किससे, कोण से बराबर किए, ठीक है। अब ये जब बराबर हो गया तो हम लोग जब पूरा तरह से सब चीज़ बराबर है, ठीक है, सर्वांगसम है, तो इसका क्षेत्रफल भी बराबर होगा, ठीक है, इसका क्षेत्रफल भी बराबर होगा। तो लिखेंगे area of E E A E D त्रिभुज बी एफ सी क्या होगा, बराबर होगा दोनों का एरिया। अब जब ये वाला एरिया और ये वाला एरिया बराबर है तो हम लोग लिखेंगे दोनों पक्षों में ई बी सी डी जोड़ने पर, ई बी सी डी जोड़ने पर, चूँकि ये दोनों में था तो दोनों में हम लोग क्या करेंगे, जोड़ देंगे। देखो पहला area of E A E D, ठीक है, ए ई डी ये वाला में से ये वाला को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी सी डी, ठीक है। देखो ये वाला में से ए बी सी डी को जोड़े तो क्या आ गया, ए बी सी डी, ठीक है। अब इधर आते हैं हम लोग, यहाँ पे क्या किए हम लोग, देखो आगे हाँ, area of B F C, B F C ये वाला में से ये वाला को अगर जोड़ देते हैं तो क्या हो जाएगा, पूरा ई एफ सी डी, ठीक है, तो पूरा चतुर्भुज हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या हो जाएगा, area of E F C D. अब देखिए दोनों क्या हो गया, आपस में बराबर हो गया, ठीक है। इसी चीज़ को आप लोग को प्रूव करना था, ठीक है। तो ये हम लोग का इसका हो गया आंसर। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सिद्ध करें कि वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण आंतरित करती है, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ पे देखो करना क्या है कि वृत्त की बराबर जीवाएं, ठीक है। सबसे पहले हल करते हैं। यहाँ पे देखो एक एक करके लिखेंगे कैसे लिखना है, ठीक है। लिखना है, दिया है, क्या लिखा हुआ है, दिया है कि ए बी और सी डी वृत्त की बराबर जीवाएं हैं, जीवाएं हैं, अतः ए बी बराबर सी डी। क्यों लिखेंगे, चूंकि दोनों बराबर है तो बराबर है तो क्या लिखेंगे, दोनों बराबर, ए बी बराबर सी डी। अच्छा सिद्ध क्या करना है, देखो तो सिद्ध करना है, सिद्ध क्या करना है कि ए ओ बी कोण ए ओ बी बराबर कोण सी ओ डी, सी ओ डी, इसको हम लोग को प्रूव करना है, ठीक है। तो इसको प्रूव करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि दोनों त्रिभुज यहाँ पे जो दिख रहा है इसको सर्वांगसम करेंगे, और जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो जाएगा तो इसके संगत कोण भी बराबर होंगे, तो उससे हम लोग का क्या होगा, ये प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो देखो दोनों त्रिभुज में और इसमें दिख क्या क्या रहा है, ठीक है। तो ए ओ, इस त्रिभुज में ए ओ मतलब ए ओ बराबर इस त्रिभुज में ओ डी ले लो, ठीक है। तो दोनों क्या है, बराबर है, किससे, वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की सभी त्रिज्याएं क्या होती है, बराबर होती है। चलो दूसरा भी देखो, ये भी तो बराबर है इस भुजा में, क्या हो जाएगा, ओ सी या सी ओ कुछ भी लिखो, ओ सी और ओ बी ये भी बराबर होगा किससे, वृत्त की त्रिज्या से, ये भी बराबर होगा वृत्त की त्रिज्या से। आगे देखो दो चीज़ बराबर हो गया, तीसरा एक और चीज़ यहाँ पे मिला लो, हाँ ए बी बराबर सी डी, देखो ये दिया हुआ है, ठीक है, क्या लिखेंगे, दिया है। और हम लोग को सर्वांगसम करने के लिए कितना चीज़ को बराबर करना पड़ता है, तीन चीज़ को, जो कि तीनों बराबर हो गया। तो अब हम लोग लिख सकते हैं इसलिए त्रिभुज ए ओ बी ए ओ बी बरा सर्वांगसम त्रिभुज सी ओ डी, ठीक है। तो ये हम लोग का क्या हो जाएगा, किससे बराबर होगा, सब साइड से बराबर कर दिए सबको भुजा से, तो साइड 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 से, कसौटी से भी लिख सकते हैं, चलेगा। अब देखो जब ये चीज़ सब बराबर हो गया, जब ये सर्वांगसम हो गया, तो इसकी सभी कोण भी क्या होगी, बराबर होगी, है ना, सर्वांगसम के संगत कोण से। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कोण ए ओ बी बराबर कोण सी ओ डी। कैसे लिखेंगे, सर्वांग सम त्रिभुज के संगत कोण, ठीक है, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण से ये दोनों बराबर हो जाएगा। तो ये हम लोग का हो गया 17 नंबर क्वेश्चन का हल। आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट दिया हुआ 18 नंबर क्वेश्चन, नवीं कक्षा के 30 विद्यार्थियों का रक्त समूह दिए हुए हैं, ठीक है, और A B O O A B है ना, इस तरह से रक्त समूह दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पे। आगे दिया हुआ है इन आंकड़ों के एक बारंबारता बंटन सारणी के रूप में सारणी के रूप में प्रस्तुत करें, बताइए कि इन विद्यार्थियों में कौन सा रक्त समूह अधिक सामान्य है और कौन सा रक्त समूह विरलतम रक्त समूह है, ठीक है। तो इसका हम लोग सबसे पहले बारंबारता सारणी बनाएंगे, ठीक है। बारंबारता सारणी बनाने के लिए हम लोग तीन कॉलम को खींचेंगे, ठीक है। यहाँ से लिख देते हैं हल, बारंबारता सारणी, तीन कॉलम बनाएंगे यहाँ से, ठीक है। पहला कॉलम में लिखेंगे रक्त समूह, दूसरा कॉलम में लिखेंगे मिलान चिन्ह, और तीसरा कॉलम में लिखेंगे हम लोग बारंबारता, ठीक है। इतना लिखने के बाद हम लोग यहाँ से गिनेंगे कि यहाँ पे कितना रक्त समूह के बारे में बताया गया है, ठीक है। एक दिया हुआ ए बी ओ और एक और कौन सा रक्त समूह है, देख लीजिए ए बी है, है ना, तो ए बी। उसके बाद हम लोग यहाँ पे गिनेंगे कि कितना कितना है। तो देखिए ए की संख्या यहाँ पे अगर गिनते हैं तो कितना हो जाता है यहाँ पे बताइए, तो हो जाएगा ए की संख्या ए रक्त समूह का नौ, ठीक है। बी का कितना हो जाएगा सिक्स, ओ का गिनिए तो ट्वेल्व होगा। आप गिन सकते हैं वीडियो को पॉज करके, या फिर आपका बुक में भी ये क्वेश्चन दिया वहाँ से भी आप लोग कर सकते हैं। तो ओ कितना दिया हुआ है बारह और ए बी कितना दिया हुआ है तीन, ठीक है। चलो इसके नीचे एक और ऐसे बना लेंगे जो कि कुल योग लिखेंगे यहाँ, कुल योग, ठीक है। अब मिलान चिन्ह बनाने के लिए बहुत ही आसान है, आप लोग पिछले क्लास में भी इसको पढ़ चुके होंगे। वन टू थ्री फोर और यहाँ से फाइव, वो फिर वन टू थ्री फोर, तो पाँच और चार नौ, छः लिखना है तो एक दो तीन चार और एक पाँच और एक छः, वो बारह करना है तो एक दो तीन चार और एक पाँच, एक दो तीन चार एक पाँच, पाँच पाँच दस और दो बारह। यहाँ पे ए बी तीन है तो एक दो तीन, तो ये मिलान चिन्ह हो गया। अब देखो इसको सबको जोड़ करके कितना आ रहा है, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस और नौ तीस, तो टोटल नंबर ऑफ तीस हो गया। अच्छा, इसका दो क्वेश्चन भी पूछा गया है। दो क्वेश्चन क्या किया गया है कि अधिकतम रक्त समूह, ठीक है, किसका है, तो पहला नंबर इसका सवाल है अधिकतम रक्त समूह, तो आप लोग भी बता सकते हैं कौन सा ज़्यादा है, तो ओ है। और विरलतम रक्त समूह, तो सबसे कम कौन सा है, तो ए बी है, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे ए बी। तो ये था आसान सवाल, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन आएगा तो इसको आप लोग आराम से बना लीजिएगा, ठीक है। चलो चलिए उन्नीस नंबर इसका लास्ट, इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको देख लीजिए आप लोग। तो लिखा हुआ है दो सिक्कों को एक साथ 500 बार उछालने पर हमें यह प्राप्त होता है। क्या क्या प्राप्त होता है, दो चित 105 बार प्राप्त होता है, एक चित 275 बार और कोई चित नहीं 120 बार, ठीक है। तो हल यहाँ से करेंगे हम लोग। दो चित प्राप्त कितना होता है, दो चित कितना बार प्राप्त होता है, देखो तो दो चित प्राप्त होता है हम लोग का 105 बार, 105। अच्छा, एक चित, एक चित कितना बार प्राप्त होता है, देखो तो 275 बार, 275 बार। और एक भी चित नहीं, कोई चित नहीं, कोई चित नहीं, ये कितना बार प्राप्त होता है, तो ये होता है हम लोग का 120 बार, ठीक है। तो यहाँ हम लोग का ये लिख लिए। अब हम लोग को प्रत्येक घटना को एक एक बार करके लिखना है। लिखेंगे प्रायिकता ऑफ दो चित, प्रायिकता ऑफ दो चित, तो दो चित कितना बार आया, 105 बार। अनुकूल परिणामों की संख्या बटा प्रतिकूल, कितना बार उछाला गया था, तो 500 बार। तो ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। इसको आप तोड़ सकते हैं। चलो दूसरा आते हैं हम लोग, प्रायिकता ऑफ एक चित आने की प्रायिकता, एक चित, तो एक चित कितना बार आया, 275 बार। अनुकूल परिणामों की संख्या और परिकूल प्रतिकूल परिणामों की संख्या कितना हो जाएगा टोटल, तो 500। ये हो गया दूसरा का आंसर। तीसरा लिखा हुआ है कोई चित नहीं होने की प्रायिकता, तो प्रायिकता ऑफ कोई चित नहीं, तो इसका भी कितना हो जाए, कोई चीज़ नहीं, नहीं कितना बार आया 120 बार, और टोटल नंबर कितना हम लोग कितना बार उछाले थे तो 500 बार, तो ये हम लोग का राइट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से सबका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग इसको पॉइंट में कर सकते हैं। इसको अगर हम लोग करते हैं तो 0.21 आता है, इसको करते हैं तो हो जाएगा हम लोग का पाँच पच्चीस, तो हो जाएगा यहाँ पे 0.55, ठीक है, 0.55। और यहाँ पे अगर इसको करते हैं तो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, और फिर यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस, तो यहाँ पे हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू फोर, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट टू फोर। तो ये हो जाएगा हम लोग का इसका आंसर। तो इसमें से हम जो भी थर्ड सेक्शन को जो भी बताए हैं, इसमें पांच क्वेश्चन में आप लोग तीन क्वेश्चन तो आराम से ही बना लेंगे। ठीक है, तो आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए, अभी से रेगुलर रहिए, ठीक है। और।